तो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमारा जो पुराना डिजिटल multimeter होता है उसका display को कैसे हम कलरफुल display में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। पहले हम multimeter के जो display है उसको चेंज करना पड़ेगा। मतलब जो display में एक वाइट पेपर होता है उसको हमें रिमूव करना पड़ेगा और चेंज करना पड़ेगा। तो आइए इसका जो स्क्रू है उसको फटाफट खोल लेते हैं। अभी ये जो नॉब है उसको हमें केयरफुली खोलना है क्योंकि इस पर दो बहुत ही नाजुक दो बॉल्स हैं। अगर ये बॉल्स गुम हो गए तो आपका multimeter कोई काम में नहीं आएगा। तो इसको बहुत ही केयरफुली आपको रखना है। और अब हमें ये display जो है उसको भी केयरफुली निकाल देना है क्योंकि इस पर जो display पे जो एक रबर है वो अगर किसी वजह से ख़राब हो गया तो फिर ये display भी किसी काम में नहीं आएगा। और हमें इसके लिए एक एलईडी चाहिए। तो एलईडी को लगाने के लिए हम पहले एक वन किलो ओम का एक रेजिस्टेंस लेंगे और बल्ब के साथ कनेक्ट करेंगे। तो फटाफट से हम इसका एक सोल्डरिंग करवा लेते हैं। जो पॉजिटिव टर्मिनल होगा एलईडी का उसके साथ हम रेजिस्टेंस के किसी भी टर्मिनल को कनेक्ट करेंगे क्योंकि रेजिस्टेंस का कोई पोलरिटी नहीं होता। तो हमने फटाफट से कनेक्ट कर लिया है हमारा रेजिस्टेंस को एलईडी के पॉजिटिव टर्मिनल से। अब बारी है चेक करने का। तो जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है उसके साथ हमारे रेजिस्टेंस के टर्मिनल को कनेक्ट करेंगे और दूसरे टर्मिनल को हमारे नेगेटिव के साथ कनेक्ट करेंगे तो बल्ब हमारा ग्लो करेगा। अभी इसके साथ हम कुछ वायर्स को सोल्डरिंग कर रहे हैं ताकि हमारा जो टर्मिनल है वो थोड़े लंबे लंबे बन जाए। बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे और बल्ब को ग्लो करेंगे। इसके बाद हमें बहुत ही केयरफुली से इंस्टॉलेशन करना है। जो एलईडी के दोनों टर्मिनल्स होते हैं वो आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। बहुत ही केयरफुली उसको मतलब रखना रखना पड़ेगा क्योंकि अगर शॉर्ट हो गए तो शायद से आपका एलईडी फ्यूज़ भी हो सकता है या फिर रेजिस्टेंस भी उड़ सकता है। तो बारी है इसको टेस्ट करने का। दिन में तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट्स मिलेगा देखने को। आप इस पर कलरिंग भी, कलरफुल भी एलईडी यूज़ कर सकते हो और रात में कुछ ऐसा रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि अगर आपको कुछ लाइट ऑफ करके कुछ रीडिंग लेना है किसी चीज़ का, किसी ऑब्जेक्ट का, तो आप ऐसे ले सकते हैं। तो ऐसा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक नए वीडियो पे।